तो दोस्तों आज है फोर्थ मार्च 2024, बाजार में आज थोड़ा सा तेजी देखने को मिला, बट ओवरऑल बाजार की सेंटीमेंट की बात करें थोड़ा बहुत आज वॉलेटाइल भी था, जहां पे निफ्टी 50 अपना ऑल टाइम हाई को टच किया 22,440 पॉइंट पे और क्लोजिंग दिया थोड़ा सा नीचे आके 22,405 पॉइंट पे करीब 0.12% तेजी के साथ। अब सवाल उठता है कि कल 5 तारीख को क्या होगा, जानेंगे इस वीडियो में। साथ में share market से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफएसडीएस का डेटा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल बाजार प्रेडिक्शन। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कि कल बाजार किस तरफ मूव कर सकता है। तो इस टॉपिक को कवर किया एचडीएफसी सिक्योरिटीज द्वारा एक एनालिस्ट ने। इनके अकॉर्डिंग आज जिस लेवल के ऊपर निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया उसके ऊपर बेस करके ऊपर की तरफ मूव करने का चांस है और इस बार अगर ऊपर की तरफ मूव किया तो लगभग 22,600 से लेके 22,800 तक पहुंचने का चांस है। एट द सेम टाइम नीचे की तरफ कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल भी मेंशन किया, जैसे कि 22,225 से लेके 22,200। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि कल बाजार किस तरफ मूव करेगा, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए अपना वैल्यूएबल ओपिनियन। ओके, अभी हम बात करेंगे दूसरे एक और एनालिस्ट ने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे। Technical view, doji candle formation indicates Nifty may consolidate with support at 22,200। तो इनके अकॉर्डिंग जो है नियर टर्म बेसिस पे निफ्टी 50 थोड़ा बहुत कंसोलिडेट कर सकता है। साथ में कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स मेंशन किया, जैसे कि ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस 22,500, नीचे की तरफ सपोर्ट मेंशन किया 22,300। साथ में कुछ इंपॉर्टेंट कंसोलिडेशन वाला रेंज भी मेंशन किया, नैरो रेंज 22,300 से लेके 22,400। तो पहले वाला एनालिस्ट हमने देखा कि थोड़ा बहुत ऑप्टिमिस्टिक है, थोड़ा बहुत बुलिश नजर आ रहा है ज़्यादा, और जो दूसरा वाला एनालिस्ट है थोड़ा बहुत हमें कंसोलिडेशन का ही हिंट यहाँ पे दिया है। अच्छा नेक्स्ट दोस्तों, लास्ट ट्रेडिंग वीक में हमने देखा था कि इंडिया का जीडीपी ग्रोथ रेट जो है बहुत अमेजिंग देखने को मिला। मतलब जो उम्मीद था 6.6% आरबीआई के द्वारा जो फोरकास्ट किया गया था उससे तो बहुत अच्छा था, यह तो हम सभी को मालूम है 8.4%। अब इसके ऊपर बेस करके एक्चुअली कुछ बड़े रेटिंग एजेंसी कंपनी, जैसे कि आपको मालूम है कोई कंपनी जब अच्छा परफॉर्म करता है या खराब परफॉर्म करता है उसके ऊपर बेस करके रेटिंग दिया जाता है, टारगेट दिया जाता है। ठीक सेम चीज़ दोस्तों देश की क्षेत्र भी होता है कि कोई देश की जो जीडीपी ग्रोथ है उसके ऊपर बेस करके ये सारे जो मूडीज हो गया, मॉर्गन स्टैनली हो गया, अक्सर रेटिंग दिया जाता है या अपना एक फोरकास्ट किया जाता है। ठीक है, तो आज सुबह का एकदम देख सकते हो लेटेस्ट अपडेट है, Moody's upgrade India's 2024 GDP growth forecast 6.8%। अब ये भाई साहब, मतलब ये लोग भी अजीब, मतलब मुझे गजब का लगता है। मतलब एक तो देखिए पहले फोरकास्ट किया था 6.1%, जबकि सबको मालूम था कि इंडिया की जो ग्रोथ रेट है इसके पहले लास्ट दो क्वार्टर में, तीसरे क्वार्टर को हम छोड़ देते हैं, उसके पहले भी हमने देखा था साढ़े सात, साढ़े सात परसेंट के अराउंड हमें ग्रोथ देखने को मिला। उसके ऊपर भी बेस करके आप देखिए 6.1% का रेटिंग दिया। अब फिर से देखिए अपना बेइज्जत करा है, क्योंकि देखिए तीनों क्वार्टर में हमने देखा कि मोर देन 7.5% की एवरेज आ चुका है। अगर लास्ट क्वार्टर में सिर्फ और सिर्फ 6% की ग्रोथ रेट रखा ना तो भी दोस्तों यहाँ पे साढ़े सात परसेंट आ जाएगा, ये हर एक बच्चे को भी मालूम है। और यहाँ पे देखिए इन्होंने टारगेट रेस किया 6.1% से थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज किया 6.8 परसेंट। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे मिनिमम सेवन परसेंट तो देना चाहिए था ही, क्योंकि जो डेटा आज की रेट पे निकल के आ रहा है वही बोल रहा है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट आप देख लीजिए, TATA MOTORS की डीमर्जर। तो ऑलरेडी इसके बारे में तो आज पहले वाली वीडियो में कवर कर चुका हूँ बहुत अच्छे से। तो उस वीडियो के नीचे मैं आप सभी को बोल कहा भी था वीडियो के अंदर की कोई भी क्वेरीज हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। तो एक बहुत ही कॉमन कमेंट मैं देख रहा था कि सर TATA MOTORS का तो डीमर्जर होगा, ये तो हमें अच्छे से सम, आपने समझा दिया कि समझ आ चुका है, बट उस सिनेरियो पे TATA MOTORS DVR का क्या होगा, है ना। ये आपका सवाल था कि TATA MOTORS DVR का क्या होगा। तो ये जो ऑफिशियल नोटिस है मैं इसको अच्छे से बहुत अच्छे से पढ़ा, बट यहाँ पे कोई भी TATA MOTORS की DVR से रिलेटेड कोई भी चीज़ मेंशन नहीं किया। अब मेरे बात को ध्यान से सुनना, क्योंकि ये देखिए कंपनी द्वारा मार्केट को आज पहली बार इंट्रोड्यूस किया, ये जो आ, मतलब कंपनी के द्वारा जो डिसीजन लिया गया इसके ऊपर बेस करके, मतलब डीमर्जर का। अब इस डीमर्जर का प्रोसेस खत्म होते होते कंपनी भी यहाँ पे मेंशन किया 12 से 15 महीने लग सकता है। तो अभी देखिए बहुत सारे प्रोसेस है, पहले एनसीएलटी द्वारा अप्रूवल मिलेगा, रेगुलेटरी बॉडी द्वारा यहाँ पे अप्रूवल मिला जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारे जो क्वेरीज है आपका धीरे धीरे मिटता जाएगा, जैसे कि कितने स्वैप रेशियो में है ना आपको शेयर मिलेगा, कमर्शियल व्हीकल जब बाजार में लिस्ट हो जाएगा, उसके बाद DVR का क्या होगा। तो कंपनी देखिए स्टेप बाय स्टेप आपको बता देगा, है ना। तो अब ये दोस्तों एकदम सी आप बोल सकते हो कि इनिशियल स्टेज है, ठीक है। जब बाजार को बस ऐसे ही बताया कि हाँ बहुत जल्दी डीमर्जर होगा, जो कि लगभग 12 से 15 महीने लग सकता है। और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए, क्योंकि TATA MOTORS की डीमर्जर से रिलेटेड कुछ भी अपडेट आ गया ऑफिशियली कंपनी की तरफ से, सबसे पहले मैं आपको जैसे कि आज भी शेयर कर दिया, नेक्स्ट जैसी वीडियो आएगा तुरंत, मतलब जैसे ही अपडेट आएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना। तो TATA MOTORS DVR के लिए मैं बोलूँगा इमीडिएटली कोई यहाँ पे अपडेट नहीं आया, बट बहुत जल्दी आएगा जरूर, ठीक है। अच्छा, आज जो डीमर्जर होगा उसके ऊपर बेस करके कुछ एनालिस्ट ने देखिए, एक्सपर्ट ने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा कि ये जो डीमर्जर है जब हो जाएगा पोस्ट डीमर्जर TATA MOTORS का जो शेयर है लगभग 25 परसेंट तक ऊपर पहुंच सकता है। 25 परसेंट होगा भी, because हमने देख लिया ऑलरेडी, हमने देखा कि जब रिलायंस इंडस्ट्री का डीमर्जर हुआ था ना, तब भी सेम चीज़ हुआ था कि रिलायंस का शेयर बढ़ते बढ़ते बहुत ऊपर पहुंच गया था, उसके बाद सडन ड्रॉप हुआ, आज देखिए फिर से ऑल टाइम हाई पे चल रहा है ना। तो वही बात है, जब डीमर्जर होगा यहाँ पे फायदा तो मिलेगा, because value जो है वो अनलॉक होगा, वैल्यू अनलॉक होगा। अब जैसे ही वैल्यू अनलॉक होगा ऑब्वियसली शेयर में भी तेजी देखने को मिलेगा। ओके, सारे डोमेस्टिक अपडेट तो हमने कवर कर लिया, बात करेंगे थोड़ा सा बाहर से, मतलब US market. US market में देखिए अभी समय हुआ है बारह बारह बज के दोपहर आठ मिनट को। जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर लगभग डाउ जोन्स जो है zero point two zero percent drop हो चुका है। और नैस्डैक की बात करें एट द सेम टाइम मैं आपको रिफ्रेश कर लेता हूँ, zero point two six percent drop हो चुका है। जैसे कि मैं थंबनेल को मेंशन किया कि US market में गिरावट, तो थोड़ा बहुत हमें हल्का फुल्का कमजोरी देखने को मिला। यूएस की दस साल की बॉन्ड डील की बात करें लगभग एक परसेंट से ज़्यादा ऊपर पहुंच चुका है। ब्रेंट क्रूड की बात करें थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल रहा है। विप्रो लिमिटेड एडीआर वर्जन की बात करें थोड़ा बहुत पॉजिटिव में चल रहा है, zero point six four percent ऊपर की तरफ।
Infosys लिमिटेड एडीआर वर्जन की बात करें 0.28 परसेंट, बट अच्छी बात है कि शुरुआत में जहां पे ओपन हुआ था वहां से अच्छा खासा भी रिकवरी देखने को मिल रहा है, ठीक है। एच डी एफ सी बैंक की एडीआर वर्जन की बात करें थोड़ा बहुत यहाँ पे भी रिकवरी देखने को मिला और आईसीआईसीआई बैंक की एडीआर वर्जन में भी थोड़ा थोड़ा रिकवरी देखने को मिला, शुरुआत में काफ़ी ज़्यादा नीचे पहुंच गया था। ये सब के बीच में गिफ्ट निफ्टी की बात करना चाहिए, जो अपडेट मैं आपको शेयर कर रहा हूँ दस बज के छब्बीस मिनट का एकदम लेटेस्ट अपडेट है गिफ्ट निफ्टी का। फिलहाल गिफ्ट निफ्टी बाईस हज़ार पाँच सौ ग्यारह पॉइंट पे ट्रेड करा है, जहाँ पे निफ्टी फिफ्टी आज क्लोजिंग दे उससे लगभग देखा जाए सौ पॉइंट ऊपर, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली। अब चलिए थोड़ा सा हम देख लेते हैं एफ एस डी एस का डेटा, पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों इस टाइप की वीडियो हर रोज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। तो आज एफ I S द्वारा फिर से थोड़ा बहुत सेलिंग देखने को मिला, ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही बहुत। टोटल पाँच सौ चौंसठ करोड़ का शेयर आज सेल करके निकल गया। कौन? एफ I S ने, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने। और डी I S ने आज खूब माल उठाया, लगभग तीन हज़ार पाँच सौ बयालीस। आज डी I S ने जो शेयर परचेज किया तीन हज़ार पाँच सौ बयालीस करोड़ का और एफ एस ने सेल किया पाँच सौ चौंसठ करोड़ का शेयर, है ना। उसके बाद बात करेंगे, देखिए आपकी इसराइल और हमास के बीच में वही पुरानी चीज़ चल रहा है, तो यहाँ पे कोई न्यू अपडेट नहीं है। और इसके बीच में टी ए थर्टी फाइव में आज थोड़ा सा हमें करेक्शन देखने को मिला, बट ओवरऑल बाजार यहाँ पे भी काफ़ी वॉलेटिलिटी हमें नजर आ रहा है। खैर दोस्तों सारे न्यूज़ तो हमने कवर कर लिया, बात करेंगे कल बाजार प्रेडिक्शन। तो चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ। कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। अब जो बात मैं बोलने जा रहा हूँ उसको ध्यान से सुनना। तो कल जैसे कि आपको मैं कहा था कि बैंक निफ्टी के ऊपर आपका नज़र होना चाहिए, और आज हमने क्या देखा कि बैंक निफ्टी और उसके साथ साथ रिलायंस इंडस्ट्री, ये दो शेयर एंड सेक्टर मिलके बाजार को ऊपर की तरफ धकेल के लेके गए, है ना। ठीक वैसे ही दोस्तों कल सुबह के लिए मैं आपको बोलूँगा बैंक निफ्टी ने इस बार इस बार दोस्तों आपको फॉलोअप करना है डॉ जोन्स और नैस्डैक की फ्यूचर। डॉ जोन्स और नैस्डैक की क्या फ्यूचर, क्योंकि सुबह में तो ऑब्वियसली जो इंडेक्स है बंद रहेगा, बट डॉ जोन्स और नैस्डैक का जो फ्यूचर है वो सुबह में ओपन हो जाता है, ठीक है। तो इसको आपको फॉलो करना है। अगर वहाँ पे पॉजिटिव में ओपन हुआ या पॉजिटिव आपको दिखा नैस्डैक और डॉ जोन्स के फ्यूचर में, उस केस में दोस्तों कल भी एक उम्मीद बनेगा कि इस बार निफ्टी फिफ्टी जो है बाईस हज़ार साढ़े चार सौ को भी ब्रेक कर सकते हैं, जो कि आज ब्रेक करते करते रह गया था फर्स्ट हाफ में, है ना। इसको ब्रेक करते हुए पाँच सौ तक पहुंचने का चांस है, बट ज़्यादातर चांस ये है कि 22,500 ब्रेक करने से पहले एक और बार बाजार में थोड़ा बहुत हमें वॉलेटिलिटी, थोड़ा बहुत करेक्शन भी या थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी होने का चांस है। हाँ, अगर 500 ब्रेक करके निकल के, मैंने बात को पहले समझ समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। अगर 500 ब्रेक करके चला गया उस केस में अलग सीन है, but most of the chance यह है कि 500 ब्रेक करने से पहले बाजार थोड़ा सा वॉलेटाइल हो सकता है। ऐसे सिनेरियो पे अगर नीचे की तरफ करेक्शन हुआ, सबसे स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट बनेगा 22,250 और ऊपर की तरफ जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दे सकता है 22,500 नहीं बाईस हज़ार साढ़े चार सौ, पाँच सौ एक बार ब्रेक कर लिया मतलब शेयर आराम, मतलब निफ्टी फिफ्टी जो है आराम से ऊपर की तरफ मूव करेगा। बट ये जो रेंज है यहाँ पे थोड़ा बहुत मुझे लगता है कि निफ्टी फिफ्टी जो है थोड़ा बहुत वॉलेटाइल भी हो सकता है। बाकी बैंक निफ्टी की बात करें बैंक निफ्टी का क्लोजिंग आज बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल, जो कि आज से लगभग कुछ दिन पहले ही लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा था, इसी लेवल के आसपास रेजिस्टेंस मिला था, जिसका नंबर अप्रॉक्सीमेटली सैंतालीस हज़ार पाँच सौ। कल अगर बैंक निफ्टी इसके ऊपर पहुंच गया तो उस केस में देखिए बहुत मैं बोलूँगा ठीक ठाक है कि अड़तालीस हज़ार के आसपास अभी मूव कर सकता है। अदरवाइज अगर इस लेवल के आसपास, मतलब कौन सा लेवल, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ, फिर से रेजिस्टेंस मिलता है तो उस केस में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर सकता है। उस केस में बाजार भी बैंक निफ्टी के साथ थोड़ा बहुत वॉलेटाइल होने का चांस है, बिकॉज ये कौन सा क्वार्टर है आप ध्यान से सुनिए। ये दोस्तों देखते देखते क्वार्टर फोर की आखिरी महीना पे हम पहुंच चुके हैं और आखिरी महीने मतलब मार्च क्वार्टर में हमने ज़्यादातर समय देखा, लास्ट कुछ सालों आप उठा के देख सकते हो कि बाजार थोड़ा बहुत वॉलेटाइल, थोड़ा बहुत नेगेटिव कभी कभार देखने को मिल मिलता है, ठीक है। तो जिस बेस में बोलूँगा बाजार में मोस्ट ऑफ द चांस है वॉलेटिलिटी रहने का। बाकी जितना भी अपडेट्स आएगा मैं आपको फटाफट शेयर करता जाऊँगा वीडियो के थ्रू। बाकी दोस्तों कोई क्वेरीज है प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइए कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।